समरकन लिये चलते हैं जहाँ पर इस वक्त अपिया मूदी बोल रहे हैं बहुत महत्पपूर है S.C.O के सदस्य देश 22 जड़िपी में नदभग 30 प्रतेशत का योगदान देते हैं और विश्व की 40 प्रतेशत जनसंख्या भी S.C.O देशों में दिवास करती है भारत S.C.O सदस्य की बीच अधिक सहयोग और आपसी विश्वास का समर्थन करता है माहमारी और युक्रेन के संकट से ग्लोबल सप्लाई चेंज में कई बाधाय उत्पन न हुई जिसके कारण पूरा विश्व अपुत्पुर्व उर्जा एवन खाद्य संकट का सामना कर रहा है S.C.O को हमारे खेत्र में विस्वस्थ रिजियन्ट और डावर्सिप्राइट सप्लाई चेंज विक्सित करने के लिए प्रैत्ना करने चाहिए इसके लिए बहतर कनेक्टिविटी के आवश्रक्ता तो होगी ही साथ ही यह भी महत्वपुर्ण होगा कि हम सभी एक दूसरे को ट्रांजिक का पुरा अधिकार दें एक्सलेंसी हम भारत को एक मैनिफेक्टिर हब बनाने पर प्रगति कर रहे हैं भारत का युवा और प्रतिवाज़ाली वर्कफोर्स को में स्वाभाईव जिरु से कॉम्पेटिटिव बनाता है इस वर्स भारत की अर्थववस्ता में सेवन पॉइंट फाइव प्रक्षिसत भुद्धी की आशा है जो विश्विटी बड़ी एकॉनिविज में सबसे अधीक होगी हमारे पीपल सेंट्रिक डवलप्मेंट मोडिल में टेक्नोलोजी के उचीत उप्यों पर भी बहुत फोकस दिया जा रहा है हम प्रतेक सेक्टर में इनोवेशन का समर्थन कर रहे हैं आज भारत में सत्तर हजार से अधीक स्टार्ट अप्स हैं जिन्मस से सो से अधीक यूनिकोन है हमारे यह अनुभव कई अन्य ऐस्सीओ सदस्यों के भी काम आ सकता है कि इसी उद्देश से हम एक नए स्पेशल वर्किंग ग्रूप और स्टार्ट अप्स एन इनोवेशन के स्टापना करके एसीओ के सदस्य देशों के साथ अपना अनुभव साजा करने के लिए तैयार है एचलनसी विश्व आज एक और बड़ी चुनोती का सामना कर रहा है और यह है हमारे नागरीकों की खाद्य सुरुक्षा सुनिश्चित करना इस समस्या का एक संभवित समादान है मिलेट्स की खेती और उपभोग को बढ़ावा देना मिलेट्स एक ऐसा सुपरफूर है जो न सिर्फ ऐसीओ देशों में बल्कि विश्व के कई भागों में हजारों सालों से उगाया जा रहा है और खाद्य संकर से निपटने के लिए एक पारमपरिक, होशक और कम लागत वाला विकल्प है वर्ष 2023 को UN International Year of Millets के रुप में मनाये जाएगा हमें SEO के अंतरगत एक Millet Food Festival के आयोजन पर विचार करना चाहिए भारत आजविश्व के मेडिकल एंड वेलनेस टूरिजम के लिए सबसे किफायती डेस्टिनेशन में से एक है अपरिल 2022 में गुजरात में डब्ली एचो ग्लोबल सेंटर फोर ट्रेडिशनल मेडिसिन्स का उद्धाटन किया गया पारमपानिक चिकिसा के लिए यह डब्ली एचो का पहला और एक मात्र ग्लोबल सेंटर होगा हमें एस्टिनल मेडिसिन्स पर सहीयोग बढ़ाना चाहिए इसके लिए भारत एक नए एस्टिनल मेडिसिन्स पर पहल लेगा अपनी बात समाप्त करने से पहले मैं प्रेसिदेंट मिर्जी अवको आज की बैटक के उत्कुरुष्ट संचालन और उनके गर्मजोसी से भरे आत्रित्र के लिए फिर से धन्यवाद अज़ा करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद तो आप प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को इस वक्त सुन रहे थे SEO देशों की ये सम्मिट बैटक के बाद प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने क्लियर किया कि उनका विजन क्या है और SEO के सम्मिट में क्या ऐसी एहम बाते हैं जिस पर तमाम आठो देशों को मिलकर काम करना है क्योंकि SEO में शामिल तमाम जो आठ देश हैं वो तकरीबन 40 पीज़दी है दुनिया की आबादी का और 30 पीज़दी जीडिपी है दुनिया की अगर जीडिपी से आप तुनना करेंगे तो इसलिए प्रधान मंतरी ने विशेष्टा बताई और ये भी बताया कि भारत किस तरीके से मैनुफैक्ट्रिंग हब बन रहा है इसके साथी साथ आपसी सहयोग की कितनी जरूरत है इन आठो देशों को ये भी प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने किया और कहा कि इसलिए जरूरी है कि आपसी सहयोग बनाएं और जो संकट आया है उस संकट से आपस में बैट कर बात करकर निप्टा जाए क्योंकि जो खाद संकट है उससे निपटना जरूरी है इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर